नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि पिछले कुछ साल से देखा जा रहा है कि पीएससी के एग्जाम्स में कुछ कथन आते हैं, स्टेटमेंट्स, और पूछा जाता है कि ये किसने कहा था। हालांकि भारतीय इतिहास में ऐसे कथनों की संख्या हजारों में है, तो अब ये कहना कि आज जिन पचास हम स्टेटमेंट्स पर डिस्कशन कर रहे हैं उन्हीं में से आएगा तो बड़ा कठिन है, लेकिन कोशिश ही करेंगे उससे हिस्ट्री को भी कवर करें और अगर इनमें से आ जाए तो वेल गुड, सोने पे सुहागा ही है। तो चलिए शुरू करते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए साथ में। तो पहला जो कोट है हमारा वो है पुष्यमित्र शुंग के स्मरणीय अश्वमेध यज्ञ से ब्राह्मण प्रतिक्रिया का प्रारंभ हुआ, जो कि पांच शताब्दी पश्चात समुद्रगुप्त और उसके उत्तराधिकारियों के समय पूरी तरह पनपा। ये वी ए स्मिथ ने जो है वो ये स्टेटमेंट जो है वो आ, कहा है। बहुत ही ज़्यादा जाने माने जो है वो हिस्टोरियन थे, और इसके पीछे का कारण ये था कि हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि पुष्यमित्र शुंग ही शुंग डायनेस्टी का वो फाउंडर था जिसने बृहद्रथ मौर्य को, जो मौर्य डायनेस्टी का अंतिम जो है वो शासक माना जाता है बृहद्रथ, उसकी हत्या करी और फाइनली अगर कहा जाए <clears throat> Shunga dynasty स्थापित करी। शुंग डायनेस्टी की पहली तो सबसे बड़ी खासियत ये थी कि वो पहली भागवत डायनेस्टी थी या ब्राह्मण डायनेस्टी थी या विष्णु के दस अवतारों को मानने वाली डायनेस्टी थी, ये हम मान सकते हैं। तो नो डाउट उसने अपने साम्राज्य को विस्तृत करने के लिए अश्वमेध यज्ञ किए। इन अश्वमेध यज्ञों का उल्लेख हमको अयोध्या इंस्क्रिप्शन या अयोध्या के एक अभिलेख से जो है वो प्राप्त होता है, और कहते हैं कि ये अश्वमेध यज्ञ उसने यवन आक्रमणों को रोकने के लिए किए थे, और इन आक्रमणों को रोकने में उसके लड़के का बड़ा कंट्रीब्यूशन है जिसका संबंध हमारे मध्य प्रदेश से है, यानी विदिशा से, क्योंकि वो उसका लड़का जो अग्निमित्र था वो विदिशा का गवर्नर था। तो इस तरह से ये स्टेटमेंट हमारे लिए दो जगह से काम का है। एक तो पुष्यमित्र शुंग से जुड़ा हुआ है क्योंकि शुंगों का मूल निवास स्थान उज्जैनी था और उज्जैनी से उन्होंने पाटलिपुत्र को कैप्चर किया और बृहदत्त मौर्य की हत्या करी और उसके बाद उसने साम्राज्य स्थापित किया पुष्यमित्र शुंग ने। दूसरा अश्वमेध यज्ञ कराए उसने, तो ये वी ए स्मिथ का जो स्टेटमेंट यहाँ आएगा। दूसरा है यवनों ने साकेत पर आक्रमण किया। यवनों ने माध्यमिका, उस समय चित्तौड़ को कहते थे, पर घेरा डाला। एग्जैक्टली थोड़ा सा गलत हो गया तो मैंने हाथ से लिखा है, ये घेरा डाला। पतंजलि के महाभाष्य के अनुसार एग्जैक्टली जो शुंग पावर में आए तो पुष्यमित्र शुंग के लिए जो व्यक्ति एज ए ब्राह्मण या अगर कहा जाए यज्ञ आदि का काम करते थे वो पतंजलि थे। उन्होंने महाभाष्य की रचना करी, उसमें उन्होंने शुरुआती शुंग शासकों का उल्लेख किया, उसमें उन्होंने यवन आक्रमणों का उल्लेख किया, उसमें उन्होंने ये बताया कि पुष्यमित्र शुंग का लड़का अग्निमित्र जो है वो विदिशा में गवर्नर था। और उस समय यही जो कहानी हम पतंजलि के महाभाष्य की देख रहे हैं, यही बात जो है वो कालिदास ने भी अपनी रचना मालविकाग्निमित्रम में जो है वो हमको बताई। तो ये एक मतलब इम्पोर्टेंट जो है वो स्टेटमेंट हमारे लिए हो सकता है, इसमें से कोई क्वेश्चन जो है वो अच्छा हमारे लिए जो है वो पंच हो सकता है। तीसरे के ऊपर आते हैं, इसको हमने सीधे यहाँ से यहाँ तक हटा दिया जिससे कि वो गलत वाला ना दिखे आपको। समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन कहा जाता है, ये किसने स्टेटमेंट दिया था? तो वी ए स्मिथ या ए वी स्मिथ, ये दोनों जो है वो अगर कहा जाए आ, मतलब क्वेश्चन सही है। अगर आपसे कहा जाए कि किसने दिया तो, तो कहीं अगर वी ए स्मिथ लिखा हो या ए वी स्मिथ लिखा हो तो कोई गलत नहीं होगा। एक जाने माने हिस्टोरियन थे V A Smith, A B Smith भी कहते हैं, दो मतलब दोनों एग्जैक्टली उनका नाम तो विंसेंट ऑथर स्मिथ था, लेकिन कई जगह ऑथर विंसेंट स्मिथ भी लिखा मिल जाता है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत बिल्कुल नहीं, ठीक है, दोनों एक ही बात। तो वो एक ऐसे हिस्टोरियन थे जिन्होंने भारत के इतिहास को बहुत अच्छे से लिखा। मतलब मैं समझता हूं कि जो एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री है उसको समझाने में मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में भी, क्योंकि वो आईसीएस से जो है वो जुड़े हुए थे और काफ़ी लंबे समय तक अगर कहा जाए भारत में रहे भी, और उन्होंने अशोक के बारे में और प्राचीन शासकों के सभी के बारे में काफ़ी कुछ जो है वो लिखा, उनकी रचनाओं में बहुत कुछ हमको जो है वो देखने को मिलता है। उसमें उन्होंने बताया कि यार ये जो समुद्रगुप्त है ये कोई ऐसा छोटा मोटा जो है वो रोड चलता शासक नहीं। एक्चुअल समुद्रगुप्त पहला, आप बहुत अच्छे से जानते हैं, पहला ऐसा शासक था जिसने गुप्त एम्पायर को टेक्निकली पहचान दिलाई। टेक्निकली उसके पीछे का कारण ये था, देखिए गुप्त साम्राज्य खड़ा हुआ 240 एडी में, है ना, 240 में। श्रीगुप्त नाम का एक राजा था जिसने इसको खड़ा किया। वो एग्जैक्टली एक फ्यूडल था, यानी सामंत था। वो 40 साल शासन करता रहा। 280 में उसके लड़के घटोत्कच के हाथ में पावर आई, और घटोत्कच के बाद उसका जो लड़का था चंद्रगुप्त फर्स्ट, उसके हाथ में पावर आई। अब चंद्रगुप्त फर्स्ट ने, चंद्रगुप्त फर्स्ट को हम इसलिए महान राजा नहीं बोल पाते था तो वो उसने महाराजा धीराज का टाइटल रखा था चंद्रगुप्त फर्स्ट ने, लेकिन उसने अपने एम्पायर को एक्सपेंड करने के लिए, बढ़ाने के लिए एक नई रणनीति अपनाई थी। वो क्या करता था, मैरिज अलायंस बनाता था। कई जो है वो अगर कहा जाए शासकों से उसने जो है वो विवाह किए, जिसमें एक लिच्छवी राजकुमारी थी कुमारा देवी, उसने लिच्छवियों से भी वैवाहिक संबंध स्थापित किए, उसी से कुमार जो समुद्रगुप्त का जन्म हुआ। ये कहानी मैंने आपको इसलिए सुनाई क्योंकि समुद्रगुप्त ने अपने पिता की इस स्ट्रेटजी के ऊपर काम नहीं किया। ये ध्यान रखिएगा कि वो मैरिज अलायंस बनाए और अपने साम्राज्य को मैनेज करे, नहीं। समुद्रगुप्त ने युद्ध, ठीक है, वो धरणी बंद के रूप में जाना था, जा, जाता था, वो राजाओं को हराना जानता था। प्रयाग प्रशस्ति में उसका बड़ा अच्छा वर्णन जो है वो हरिषेण ने किया कि कैसे उसने शासकों को हराया। जैसे नेपोलियन की कहानी थी कि नेपोलियन जिन राजाओं को हरा देता था उन्हें छोड़ देता था, यही काम ये करता था। तो कहीं ना कहीं समुद्रगुप्त एक वास्तव में एक नेपोलियन की तरह जो है वो उभर कर जो है वो सामने आया, इसमें कोई जो है वो दो राय की बात नहीं है। ये वी ए स्मिथ का जो स्टेटमेंट है वो तो बहुत ही अच्छा है और समुद्रगुप्त को हम एक महान राजा के रूप में देख सकते हैं।
प्रजा की भलाई में ही राजा की भलाई और प्रजा के ही सुख में राजा का सुख है, कौटिल्य। अब ये तो याद करने के लिए ऐसा है नहीं, मतलब आपको रफली वन लाइन के लिए। फिर आर्य मध्य एशिया में रहते थे, ये मैक्स मूलर। अब आप याद रखिएगा, <clears throat> सबसे ज्यादा प्रश्न उठता यही है कि आर्य एक्चुअल कहाँ के निवासी थे। कभी आज तक हमें ये बात सही तरीके से नहीं पता चली कि आर्य कहाँ से आए थे। सबने अपने अपने तरीके से बात रखी। जैसे स्वामी दयानंद सरस्वती, उनने कहा साहब, उन्होंने एक सत्यार्थ प्रकाश रचना लिखी, उन्होंने कहा साहब आर्य जो है वो तिब्बत से आए। बाल गंगाधर तिलक ने the Arctic home of the Aryas में जो है वो कहा कि आर्य जो है वो आर्कटिक से आए, यानी उत्तर ध्रुव से जो है वो आर्य आए। ऐसे अलग अलग लोगों ने आर्यों के यहाँ आने के ऊपर अलग अलग तरीके से जो है वो अपनी अपनी थ्योरीज दी थी। इन थ्योरी में मिडिल एशिया की जो थ्योरी थी वो सबसे ज्यादा सटीक मानी जाती है। ये कहा नहीं जा सकता कि मिडिल एशिया से ही या मध्य एशिया से ही आए, लेकिन मैक्स मूलर की इस थ्योरी को ज्यादातर इतिहासकार मानते हैं कि वो सही है। यहाँ पर क्या हाँ भाई वो मिडिल एशिया से आए होंगे। एक पहले थ्योरी मानी जाती थी पी जो है वो अगर कहा जाए गाइल्स की, उसमें उन्होंने कहा था कि वो डेन्यूब नदी के आसपास से आ रहे, आ रहे हैं। और फिर जो है वो मैक्स मूलर की थ्योरी आ गई। तो मध्य आर्य मध्य एशिया से आए मैक्स मूलर, ये आपको याद रखना। प्लस तिब्बत से आर्य आए, ये स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा सत्यार्थ प्रकाश में, ये याद रखना है। <coughs> उत्तर ध्रुव यानी आर्कटिक से आ रहा है, ये बाल गंगाधर तिलक ने कहा, ये भी आपको याद रखना। इस तरह से अलग अलग तरीके से आर्यों की कहानियां रही। अगला जो है वो है मैंने राज्य के लिए अपने पिता की हत्या कर दी, अजातशत्रु। इतिहास में हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि अजातशत्रु ही वो पहला ऐसा शासक रहा जिसके ऊपर पितृहंता का जो है वो अगर कहा जाए आरोप लगा। उसका नाम जो है वो कुणिक था। कभी आप इतिहास में उसको पढ़ेंगे तो उसके जो पिता थे बिंबिसार, जिन्होंने एक्चुअल मगध एम्पायर खड़ा करा, एक्चुअल जो मगध जो साम्राज्य था महाजनपद काल के दौरान, उसको प्रॉपर खड़ा करने का हर्यंक डायनेस्टी को श्रेय जाता है बिंबिसार को। पर बिंबिसार समकालीन थे महात्मा बुद्ध के, और कहते हैं कि महात्मा बुद्ध से एक बार मिले थे और महात्मा बुद्ध ने उनसे कहा था कि जब मुझे ज्ञान प्राप्त हो जाएगा तो मैं आपको भी जो है वो अगर कहा जाए उसकी जानकारी दूंगा, मतलब बताऊंगा कि मुझे क्या ज्ञान मिला। बाद में कहते हैं कि बिंबिसार जो है वो महात्मा बुद्ध को फॉलो करने लगे। उन्होंने जो है वो बेलूबन उनके रहने के लिए जो है वो बनवा दिए। अजातशत्रु को बड़ा वो लगा कि यार मेरे पिता जो है वो अगर कहा जाए कि अहिंसा के मार्ग पे चल दिए तो साम्राज्य विस्तार होगा ही नहीं, कैसे होगा। अच्छा, बिंबिसार की भी कहानी वही है जो अभी मैंने आपको बताई थी चंद्रगुप्त फर्स्ट की, इसने भी मैरिज अलायंस ही बनाई थी बिंबिसार ने। तो अजातशत्रु को यह लगा कि अब एक ही तरीका है कि पिता की हत्या कर दी जाए। अब फाइनली अजातशत्रु यानी कुणिक ने अपने पिता बिंबिसार यानी श्रेणिक, पिता का नाम श्रेणिक था, इसका नाम कुणिक था, श्रेणिक की हत्या कर दी और खुद जो है वो अगर कहा जाए सत्ता में आ गया। लेकिन वो उस जो है अगर कहा जाए, मतलब जैसे कहते हैं ना महात्मा बुद्ध का जो उस समय जो तेज रहा होगा, उनके विचार रहे होंगे, उससे बच नहीं पाया। तो फाइनली अजातशत्रु भी महात्मा बुद्ध को फॉलो करने लगा। महात्मा बुद्ध ने जब महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ महात्मा बुद्ध को, तो उसके बाद फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल अजातशत्रु ने ही राजगृह में कराई थी, जो पहली बौद्ध संगीत थी। उसके बाद अजातशत्रु के साथ भी वही हुआ कि उसका लड़का जो है उदायन जो था, उसने अपने पिता की हत्या कर दी। इस तरह से ये एक सिलसिला जो है वो शुरू हुआ। तो मैंने राज्य के लिए अपने पिता की जो है वो हत्या की, ये याद रखें। शोक और मनोभाव व्यक्त करने में तथा कहानी को ठीक ढंग से बताने के लिए चित्र गुफा नंबर 16 में मरणासन राजकुमारी को मैं समझता हूं कला के इतिहास में सदा अद्वितीय रहेगा। एक्चुअल अजंता जब हम जाते हैं तो अजंता अपनी गुप्तकालीन, ऐसा खाली गुप्तकाल की नहीं है, वहां वाकाटक पेंटिंग्स भी हैं। गुप्तकाल की जो म्यूरल पेंटिंग्स हैं, जिनको अपन रंगीन भित्ति चित्र कहते हैं, वॉल पे बनी हुई, उनके लिए जो है वो जाना जाता है। और इसमें दो पेंटिंग बहुत ज्यादा फेमस है, एक है पद्मपाणि की और दूसरी है डाइंग प्रिंसेस की। यानी एक मरणासन राजकुमारी, अब यहाँ तो मैं नहीं दिखा सकता, आप खुद भी इंटरनेट पे टाइप करिएगा डाइंग जो है वो अगर कहा जाए प्रिंसेस पेंटिंग अजंता, तो आपको अजंता की जो है वो अगर कहा जाए वो पेंटिंग जो है वो मिलेगी। वो पेंटिंग इतनी सुंदर है, मतलब बिल्कुल ऐसा लगता है कि आज ही बनाई हो, इतनी रियल जो है वो अगर कहा जाए लगती है। तो शायद इसीलिए जो है वो ग्रिफिथ ने जो है वो अगर कहा जाए ये कहा होगा कि भाई वो जो पेंटिंग है मरणासन राजकुमारी की, वो आज भी जो है वो अद्वितीय है, वो बिल्कुल जीवंत की तरह लग रही है, ये हम मान सकते हैं। तो यही है, और यही रीजन है कि अजंता की केव्स को 1983 में ही वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में जगह मिल गई थी। और क्या होगा, हालांकि मैं ये भी बता दूं कि ऐसी ही कैब मध्य प्रदेश में भी है, बाघ में, धार के पास पड़ता है बाघ, ठीक है, धार जिले के अंदर, वहां भी गुप्तकालीन ऐसी ही कैब है, लेकिन उतना जो है वो अगर कहा जाए रिचनेस आपको नहीं मिलेगी जितनी आपको जो है वो अगर कहा जाए यहाँ की मिलेगी। मतलब अजंता की पेंटिंग्स में जो रिचनेस मिलेगी वो यहाँ नहीं मिलेगी। फिर अगले पे आते हैं, यहाँ पर उस हर्षवर्धन के लिए दिन बहुत छोटा होता था। वह अपने समय को उसके तीन भागों में बांटा बांटा हुआ था, जिसमें से एक में वह राज्य का कार्य करता था, बाकी दो में धार्मिक धार्मिक। वह अथक परिश्रमी था, अच्छे कार्य करने में वह सोना और खाना भी भूल जाता था। हेनशॉन्ग हर्षवर्धन के शासनकाल में आए चीनी यात्री। देखिए भारत में दो चीनी यात्री बहुत ज्यादा परिचित रहे। एक चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था, आपको मालूम है, फाहियान। उसने मालवा की जलवायु का वर्णन किया, बड़ी अच्छी जलवायु। वो मध्य प्रदेश में भी घूमा, ठीक है, और पूरे भारत में वो घूमा फाहियान। दूसरा था हेनशोंग जो हर्षवर्धन के शासनकाल में आया। तो हर्षवर्धन एग्जैक्टली शुरू में तो अपने साम्राज्य विस्तार की नीतियों में ही लगा हुआ था, लेकिन कहते हैं कि जब उसने चालुक्य वंश के राजा पुलकेशिन सेकंड से नर्मदा नदी के किनारे एक वॉर लड़ा, जिसका उल्लेख हमको एहोल इंस्क्रिप्शन में मिलता है रवि कीर्ति के। पुलकेशिन सेकंड नाम के जो राजा थे, चालुक्य राजा, उनके जो है वो अगर कहा जाए दरबारी कवि थे रवि कीर्ति, उनका एहोल इंस्क्रिप्शन है। <clears throat> उसमें ये पता चलता है कि ये हर्षवर्धन उस युद्ध में हार गए थे।
कहते हैं कि उसके बाद हर्षवर्धन ने अपनी वॉर पॉलिसी ऑलमोस्ट जो है वो छोड़ दी। अब वो युद्ध नीति से जो है वो अपने आप को उसने बाहर ही निकाल लिया और केवल जो है वो वेलफेयर स्कीम्स वगैरह के ऊपर जो है वो काम करने लगा। प्लस जो है वो अगर कहा जाए अब वो बुद्धिस्ट और लिटरेचर आदि से जो है वो ज्यादा जुड़ गया। हालांकि लिख तो वो पहले ही से ही रहा था। हर्षवर्धन ने जो है वो अगर कहा जाए कई जो है वो मतलब प्रसिद्ध जो है वो रचनाएं लिखी थी, कई का मतलब है तीन, है ना। तो ये एक बेसिक सी बात है। समुद्रगुप्त एक प्रतिभाशाली कवि था जिसने बहुत से पदों की रचना करी, जो उच्च कोटि की कवि। अब वी ए स्मिथ का नाम याद ही रख लीजिए, यानी अब हमारे दिमाग में एक तो साफ कहानी है कि जब भी हम गुप्त काल की बात करेंगे तो हमको एक नाम मिल गया कि यार वी ए स्मिथ ने बोला होगा ज्यादातर। तो वी ए स्मिथ ने ही कहा, हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि समुद्रगुप्त एक ऐसा मतलब अगर कहा जाए शासक था जिसके क्वाइन पर उसको वीणा बजाते हुए भी बताया गया। मतलब उसका जो क्वाइन है, अलग अलग तरह के जब क्वाइन मिले उसके तो उसको वीणा, मतलब <clears throat> वो एक फेमस स्कॉलर भी रहा होगा। ये माना जा सकता है कि वो एक महान जो है वो स्कॉलर रहा होगा, लेकिन वो योद्धा ज्यादा था, स्कॉलर कम था मेरे हिसाब से। उसका कारण है कि जब हम इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन को पढ़ते हैं तो उसमें बारह बड़े राजाओं के ऊपर उसने विजय प्राप्त करी, उन बारह राजाओं का उल्लेख उसमें मिलता है। तो एक बड़ा मतलब अगर कहा जाए रोल होता है कि बारह किंगडम्स को उसने हराया और वो उसके कंट्रोल में थी उसके शासनकाल में। तो ये अपन मान सकते हैं कि वी ए स्मिथ का जो है वो स्टेटमेंट ठीक है। अगला है, यह राजा भोज विशाल सेना रखता था। यहाँ मैं आपकी जानकारी सबकी अपडेट कर दूं, यहाँ भोज का मतलब राजा भोज वाला भोज नहीं है। यहाँ भोज एग्जैक्टली राजा भोज से पहले जो चर्चित भोज थे वो थे मिहिर भोज। तो मैं आपको ये लिख दूं कि ये भोज मतलब मिहिर भोज की बात हो रही है, नहीं तो राजा भोज और मिहिर भोज के समय में गड़बड़ कर जाओगे आप। तो वह राजा भोज विशाल सेना बहुत इंपॉर्टेंट है, विशाल सेना रखता था। किसी अन्य राजा के पास ऐसी उत्तम अश्व सेना नहीं थी, ठीक है। आ, इसके राज्य के अतिरिक्त भारत में कोई अन्य राज्य डाकुओं से सुरक्षित नहीं था। तो टेक्निकली सुलेमान, आपको मालूम होगा कि एक बहुत ही प्रसिद्ध जो है वो अरब यात्री था। टेक्निकली सुलेमान एक व्यापारी था और वो यहाँ आया तो उसने यहाँ के शासकों के बारे में लिखा और उसमें सबसे ज्यादा सुलेमान ने जिस राजा का उल्लेख किया वो मिहिर भोज थे, गुर्जर प्रतिहार किंग। और गुर्जर प्रतिहार किंग मिहिर भोज के बारे में ऑलमोस्ट इस क्लास में सबको ही मालूम होगा कि गुर्जर प्रतिहार राजाओं का शासन हमारे ग्वालियर के आसपास बहुत था। मिहिर भोज आदि बारह की टाइटल रखता था, मतलब उसकी उपाधि आदि बारह की थी। और ग्वालियर से थोड़ा आप आगे बढ़े तो मुरैना आप जाएं तो वहां बटेश्वर एक टेम्पल ग्रुप है। वो हिंदुस्तान में कोई एक ही जगह होगी कि जहां एक ही कैंपस में दो सौ टेम्पल हैं पूरे।
उस टेंपल ग्रुप्स के जो शुरुआती मंदिर हैं, यानी जो इनिशियल लेवल के जो मंदिर बने हैं, वो कहा जाता है कि गुर्जर प्रतिहार राजाओं ने बनवाए। और गुर्जर प्रतिहार राजाओं में भी ये माना जाता है कि वो मिहिर भोज के समय कुछ उसमें जो है वो मंदिर जो है बने। तो हमें ये बात साफ समझ पड़ती है कि सुलेमान जो कि एक, अ, अगर कहा जाए मर्चेंट था या व्यापारी था, जब वो भारत की यात्रा पर आए तो बाकायदा ये बता रहा था कि यार मिहिर भोज नाम का एक महान जो है वो अगर कहा जाए राजा यहाँ रहा, और उसने ये बताया था कि मिहिर भोज एग्जैक्टली मुसलमानों का कट्टर दुश्मन था। वो ये लिख भी रहा है, मतलब उसने अपने यात्रा वृत्तांत में इस बात को भी लिखा कि उसका जो है वो अगर कहा जाए वो उनको अपने लिए जो है वो एक एनिमी की तरह देखता था। ठीक है, तो ये एक अपने यहाँ पर अपने पास दो चीजें क्लियर हो गई। पहला हमारे पास ये हो गया कि मिहिर भोज नाम का जो राजा था वो गुर्जर प्रतिहार, और उसका समकालीन था सुलेमान जो कि एक मर्चेंट था, और उसने इसी के बारे में जो है वो अपने यात्रा वृत्तांत में ज्यादा जानकारी दी। तो दूसरा ये हो गया कि मिहिर भोज का साम्राज्य हमारे मध्य प्रदेश के ज्यादातर भाग्यों में विस्तृत था, क्योंकि उसको जो आदि बारह की टाइटल मिली थी उसके ज्यादातर कॉइन हमारे यहाँ से मिले, और ग्वालियर पे तो वो शासन कर ही रहा था, इसमें कोई दो राय की बात नहीं। आप ये याद ही रखिएगा, क्योंकि आपको शायद मालूम होगा कि ग्वालियर में एक बड़ा फेमस मंदिर है और उस मंदिर का नाम है तेली का मंदिर। कभी आप जाएं तो कहा जाता है कि वो मिहिर भोज के शासनकाल के आसपास ही बनवाया गया, यानी गुर्जर प्रतिहार राजाओं ने ही उस तेली के मंदिर का निर्माण जो है वो कराया था। तो ये बात थोड़ी सी फिट बैठती है कि हाँ हमारे मध्य प्रदेश से जो है वो उसका संबंध था। फिर अगले के ऊपर आते हैं। अगला स्टेटमेंट है मिहिर भोज के बाद, अ, अलाउद्दीन के देवतुल्य शौर्य से पृथ्वी अत्याचारों से मुक्त हो गई। ये केवल स्टेटमेंट के लिए जोधपुर के संस्कृत शिलालेख, इसमें ज्यादा कुछ नहीं। अलाई दरवाजा इस्लामिक स्थापत्य कला के खजाने का सबसे बड़ा हीरा है, ये भी क्वेश्चन आपको आ सकता है। जॉन मार्शल, ये मोस्ट आईएमपी है मेरे हिसाब से, ये शायद क्वेश्चन आपको पूछा जा सके। ये इसीलिए आ सकता है, एक सेकंड में इसको थोड़ा ऊपर कर दूं, ये इसीलिए आ सकता है क्योंकि भारत में देखिए, अ, दिल्ली सल्तनत की जो स्थापना हुई वो 1206 में हो गई, और शुरुआती जो शासक हैं वो इस्लामिक मॉन्यूमेंट्स बनवाने लगे थे, जैसे कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक के शासनकाल में शुरू हो चुका था। हालांकि ये है कि बाद में उसको इल्तुतमिश ने पूरा कराया। इल्तुतमिश के शासनकाल में ही उसके लड़के नासिरुद्दीन की जब बंगाल में डेथ हुई तो उसने यहाँ पर पहला मकबरा बनवाया था, जिसको सुल्तानगढ़ी का मकबरा कहते हैं। दिल्ली के पास ही है, एक ऑक्टेंगल शेप में बना हुआ अष्टभुजाकार मकबरा है। लेकिन इन इस, इस, अ, जो, अ, मॉन्यूमेंट्स थे या स्थापत्य कला जो थी उस समय की या स्मारक जो थे, उनमें वो रिचनेस नहीं थी जो वैज्ञानिक पद्धति से बनी हो। जैसी रिचनेस हमको अगर कहा जाए कुतुब मीनार कैंपस में अलाई दरवाजे में मिलती है। कभी आप फोटो देखिएगा, अलाई दरवाजा पूरा वैज्ञानिक शैली से जो है वो बना हुआ है। ठीक है, तो वो इसीलिए शायद जॉन मार्शल ने ये स्टेटमेंट लिखा कि अलाई दरवाजा इस्लामिक स्थापत्य कला के खजाने में सबसे बड़ा जो है वो हीरा था, ये हम मान सकते हैं। फिर आता है लखनौसी, लखनौती से, लखनौती एग्जैक्टली बंगाल का के आसपास का जो क्षेत्र था उसको लखनऊ की कहते थे, और देवल जो है वो गुजरात से लगा हुआ क्षेत्र, ये पूरा क्षेत्र यानी बंगाल से गुजरात तक सारे अमीर उसकी यानी रजिया की सत्ता स्वीकार कर ली। मिनहाज उस सिराज, आपको मालूम है मिनहाज उस सिराज को उसकी एक रचना थी तबाकत नसीरी, उसमें उसने दिल्ली के जो शुरुआती गुलाम वंश के जो शासक थे शुरुआती, उनका उल्लेख किया। स्पेशली जैसे अगर कहा जाए उसने इल्तुतमिश का भी कुछ उल्लेख किया है, रजिया सुल्तान का तो उसने उल्लेख किया है, और नासिरुद्दीन का उसने बहुत उल्लेख किया। दिल्ली में, दिल्ली सल्तनत के अंदर अगर हम एक क्रमबद्ध तरीके से चलें तो इस क्रम में इसको आप ऐसे याद रखिएगा कि मतलब इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद उसका जो एक आवारा टाइप का लड़का था नालायक, जिसका नाम था बहराम शाह, उसके हाथ में जो है वो सत्ता आ गई। और बहराम शाह को जो है वो इनडायरेक्टली मरवाने के बाद रजिया सुल्तान जो है वो सत्ता में आ गई। बट रजिया ठीक ठाक शासन करती रही, यानी अच्छा 1236 से 1240 के बीच का जो है रजिया का शासन जो है वो माना जाता है। बट रजिया की हत्या करा के जो है बह जो है वो अगर कहा जाए आपका जो है वो बहरा, अच्छा मैं सॉरी गलत बोल गया यार, मतलब मतलब सॉरी सॉरी आप उसको करेक्शन कर लेना, मेरे मुंह से गलत निकल गया। इल्तुतमिश, कई बार क्या होता है ना स्टोरी इधर उधर खसक जाती है। इल्तुतमिश की जब मृत्यु हुई थी तो उसका लड़का था रुकनुद्दीन फिरोज, मेरे मुंह से गलत निकल गया एग्जैक्टली, क्योंकि रुकनुद्दीन ही आवारा था। और रुकनुद्दीन की जो है वो अगर कहा जाए हत्या करवा के रजिया के हाथ में पावर आई। और फिर रजिया को 1240 के आसपास कुछ तुर्क जो है वो अमीरों ने जो है वो मरवाया और मुइजुद्दीन बहराम शाह को सत्ता में लाए। बहराम शाह के बाद के जो शासक थे वो सब कमजोर थे, क्योंकि पूरी पावर जो है वो बलबन के हाथ में आ गई थी। और ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि मिन्हाज सिराज ने जिस बंदे का उल्लेख किया जो नासिरुद्दीन, वो बलबन का दामाद था, ठीक है, बलबन का शांति का काल वही कहलाता है। तो हमें ये समझ पड़ रहा है कि मिन्हाज सिराज का जो टाइम पीरियड है वो लगभग दिल्ली सल्तनत के जो शुरुआती 1210 से 1260-65 के बीच का जो समय है, इस समय तक का इतिहास हमको मिन्हाज सिराज जो है वो बता रहा है। और स्पेशली वो बता रहा है अपनी रचना से, उस रचना का नाम जो है तबाकत नसीरी। और कभी कोई पूछे कि तबाकत नसीरी में किसका उल्लेख उसने ज्यादा किया, तो नासिरुद्दीन का उसने उल्लेख किया। तो इस हिसाब से ये स्टोरी हमारे लिए काम की हो सकती है। अगला है हुनूज दिल्ली दूर अस्ते हजरत निजामुद्दीन औलिया। ये तो सबको ही मालूम होगा कि गयासुद्दीन तुगलक ने जब तुगलक डायनेस्टी की स्थापना की और वो जब शुरुआती अभियान पर रहता था, तो गयासुद्दीन तुगलक का जो लड़का था यानी मोहम्मद बिन तुगलक, वो दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया का डिसाइपल हो गया। डिसाइपल मतलब शिष्य हो गया, उनका मुरीद हो गया, उनके यहाँ जाने आने लगा।
अब मैं आपको रफ स्टोरियां सुनाता हूं, मतलब ऐसा नहीं कि मैं आप सोचो कि यार ऐसा नहीं हुआ होगा, मतलब फेयर नहीं कि कम से कम आप याद रखो। तो कहते हैं कि जब ये मतलब एक अभियान पर, बंगाल के लिए अभियान पर गया था गयासुद्दीन, तो इसको किसी ने मैसेज दिया कि यार तुम्हारा लड़का जो है वो एक स्कॉलर है, मतलब सूफी संत हैं, निजामुद्दीन औलिया, हजरत निजामुद्दीन औलिया। उनका एक और शिष्य था निजामुद्दीन औलिया का जिसका नाम था अमीर खुसरो, उनके यहाँ जाया करता है। तो उसने वहीं से मैसेज भिजवाया कि अगर तुमने मेरे लड़के से मिलना जुलना ठीक नहीं किया ना तो आके सबसे पहले किसी को अगर करूंगा पनिश तो तुमको ही करूंगा। तो निजामुद्दीन औलिया ने कहा था हुनूज दिल्ली दूर हस्ते, यानी अभी दिल्ली दूर है। और कहते हैं कि जब 1325 में वो दिल्ली के लिए मतलब जब पहुंचा तो उसके स्वागत के लिए उसके लड़के ने यानी मोहम्मद बिन तुगलक ने एक वुडन पैलेस बनवाया, और वो वुडन पैलेस यानी लकड़ी का जो महल है उसी के ऊपर गिर गया, यानी गयासुद्दीन तुगलक के ऊपर, और उससे गयासुद्दीन तुगलक की क्या हो गई, मृत्यु हो गई। तो गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु यानी अभी दिल्ली दूर है तो वो दिल्ली दूर ही रह गई गयासुद्दीन तुगलक की। ये भी एक कहानी जो है वो आ, हम मान सकते हैं कि हाँ अच्छी जो है वो इससे जोड़ सकते हैं। फिर अगला जो है वो है <clears throat> सुल्तान को अपनी प्रजा से और प्रजा को सुल्तान से मुक्ति मिल गई। बदायूनी ने लिखा है मोहम्मद बिन तुगलक के लिए। क्यों लिखा है ये तो आपको मालूम होगा कि 1325 में जब मोहम्मद बिन तुगलक सुल्तान बना, अब वो बंदा था स्कॉलर, पढ़ा लिखा विद्वान, सुल्तान बनने के गुण उसमें नहीं थे। उसका पिता पांच साल के अपने शासनकाल में यानी 1320 से 1325 के बीच का जो उसका टाइम पीरियड था उसके पिता का, उसमें वो 29 बार मंगोल आक्रमण असफल कर चुका था। उसके पिता मतलब आप सोचिए कि कितना जो है अगर कहा जाए कि ताकतवर गयासुद्दीन तुगलक जो है हो रहा होगा, इसलिए उसका नाम ऐसे ही गाजी मलिक नहीं पड़ा, ठीक है। तो इसके पास तो इसको डर ही था कि कब मेरे ऊपर मंगोल आक्रमण कर देंगे। तो वो क्या चाहता था, मंगोलों से अपने आप को कैसे मैनेज कर। तो उसको याद आई अलाउद्दीन खिलजी की। इसके पहले खिलजियों का शासन था अलाउद्दीन खिलजी का, कि खिलजियों ने क्या करा था, एक बड़ी विशाल सेना इकट्ठी कर रखी। तो उसको लगा कि मेरे पास भी सेना होना चाहिए। अब सेना के लिए उसने टैक्स बढ़ा दिए, दुआब का टैक्स बढ़ा दिया, उसने टोकन करेंसी शुरू कर दी। डर के मारे वो अपनी कैपिटल जो है वो दक्षिण में ले गया, देवगिरी, जिसका नाम बदल के उसने दौलताबाद कर दिया। तब से वो तुगलकी फरमान आने लगे, मतलब शब्द एक आने लगा। तो कहते हैं कि प्रजा उससे बहुत इरिटेट थी और परेशान थी, इसीलिए जब उसकी मृत्यु हुई तो ये कहा गया कि राजा को प्रजा से और प्रजा को राजा से जो है वो मुक्ति मिल गई। तो इतिहासकार बदायूनी का ये कथन मोहम्मद बिन तुगलक के संबंध में आपको सबको जो है वो याद रखना चाहिए, मतलब इसमें कुछ आ सकता है। अगला, वह कृष्णदेव राय पढ़ा लिखा एक आदर्श राजा था, जैसा कि होना चाहिए। वह महान राजा होने के साथ महान न्यायाधीश था, डोमिंगो पायस। अब ये मैंने क्यों लिया, आप याद रखिए। देखिए विजयनगर एम्पायर आप खुद भी करिए ना, कुछ चीजें आपको खुद करना पड़ेगी। विजयनगर एम्पायर के शासनकाल में जितने भी फॉरेन ट्रेवलर्स आए उन ट्रेवलर्स की आप एक लिस्ट बना दो, जितने भी फॉरेन ट्रेवलर्स आए, क्योंकि वो जो लिस्ट अगर आप बना लोगे तो आपको जो है वो दिक्कत नहीं आएगी कि क्या मतलब किसके शासनकाल में कौन आया और उसने कैसे उस समय की बातें करी। जैसे नूनीज एक पुर्तगाली यात्री था, वो शुरुआती हरिहर और बुक्का के शासनकाल का उसने उल्लेख किया, उसने लिखा कि साहब ये लोग दशहरा का भी फेस्टिवल जो है वो मनाते हैं। तो ऐसे अगर हम एक लिस्ट बना लें जो शुरुआती जो आ, मतलब जो राजा आए उनकी, तो हमको एग्जाम में इससे मिलता जुलता जो है वो क्वेश्चन बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं एक ऐसे एग्जाम्पल में देता हूँ, एक ट्रेवनियर नाम का जो है वो विदेशी यात्री था, यानी फ्रांसीसी यात्री था, वो एग्जैक्टली जैम मर्चेंट था, है ना। जैम मर्चेंट का मतलब है <laughs> हीरे का व्यापारी समझ लो, रत्न आभूषणों का व्यापारी। अब वो फ्रांस से शाहजहां के शासनकाल में कई बार आया, लेकिन शाहजहां के शासनकाल में जब वो आया तो उसने कोहिनूर हीरे का इतना अच्छा वर्णन किया कि यूरोप के लोगों को लगने लगा कि यार कोहिनूर देखना चाहिए क्या होता है। मतलब उसने जितना अच्छे से कोहिनूर को बताया, यहाँ के रत्न आभूषणों के बारे में उसने जो है वो अगर कहा जाए वर्णन किया, उतना कोई नहीं कर सकता। तो टेक्निकली हमें ये बात समझ पड़ती है कि ट्रेवनियर को हम तीन हिस्सों में देख रहे हैं। एक तो जैम मर्चेंट, कोहिनूर का वर्णन शाहजहां के शासनकाल में। तो इस तरह से क्वेश्चन जो है वो आपको लिंक होते हैं या क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं, तो हमसे क्वेश्चन जो है वो बन जाते हैं अगर हम लिंक कर लें। तो अब आपका खुद का भी होमवर्क है, एक तो ये स्टेटमेंट वाला तो हो ही गया, बट आप विजयनगर साम्राज्य में जो जो विदेशी यात्री आए उनका एक लिस्ट बनाए। अब मैं यहाँ कराऊंगा तो टाइम बहुत चला जाएगा, क्योंकि फिर क्या होता है ना, स्टोरी में अंदर चले जाओ तो जो मूल मतलब कहते हैं ना, आए थे हज को ओटन लगे कपास, एक कहावत होती है, उसका मतलब है कि मूल कार्यों को छोड़कर किसी जो है अगर कहा जाए सेकेंडरी काम में लग जाना, वो नहीं होना चाहिए। हुमायूं जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए उसके जीवन का अंत हो गया। मोस्ट आईएमपी, ठीक है, मोस्ट आईएमपी इसीलिए क्योंकि जब हुमायूं के हाथ में पावर आई, ठीक है, बाबर की जब डेथ हुई 1530 में और हुमायूं के हाथ में जब सत्ता आ गई, वो उस सत्ता को 10 साल बड़ी मुश्किल से जो है वो अगर कहा जाए एंटरटेन कर पाया, बड़ी मुश्किल से लड़खड़ाते हुए, क्योंकि शेर शाह सूरी उससे जो है वो संभलने का मतलब संभल ही नहीं रहा था। चौसा, बिलग्राम सब में शेर शाह सूरी उसको हरा रहा था। और 1540 में फाइनली उसके हाथ से सत्ता चली गई। 1540 में सत्ता चली गई, शेर शाह सूरी ने पूरे भारत पे ही अपना जो है वो कब्जा कर लिया, मतलब मोस्टली उत्तर भारत तो पूरे नियंत्रण में था उसका। शेर शाह सूरी 5 साल शासन करता रहा। उसकी किस्मत खराब थी कि वो ये कलिंजर के फोर्ट में एक तोप का गोला फटने से उसकी मौत हो गई शेर शाह सूरी की। और शेर शाह सूरी की मृत्यु के बाद जब 1545 में उसका लड़का इस्लाम शाह राजा बना, तो वो इतना योग्य राजा नहीं था कि वो साम्राज्य को मैनेज कर पाए। तो जो है वो अगर कहा जाए मच्छी बारा और सरहिंद दो युद्ध हुए, उन युद्धों के बाद इसके हाथ में पावर फिर से आ गई, यानी हुमायूं के हाथ में। अब जैसे तैसे मतलब एक लम, मतलब आप सोचो तेरह सौ, सॉरी पंद्रह सौ चालीस में बंदे के हाथ से पावर गई और 1555 में इसको पावर जो है वो अगर कहा जाए फिर से मिली।
एक साल भी ये पावर को जो है वो अगर कहा जाए एंटरटेन नहीं कर पाए। इसने एक शेर मंडल नाम की लाइब्रेरी बनवाई थी, पढ़ने लिखने का बहुत शौकीन था ना, स्कॉलर लोगों के साथ थोड़ी प्रॉब्लम्स भी रहती ज्यादा। उसी लाइब्रेरी की सीढ़ी से गिर के इसकी डेथ हो गई 1556 में। तो लड़खड़ाते हुए जीवन जो लिखा एलेन पूल ने, वो इसीलिए लिखा कि लड़खड़ाते हुए जीवन उसका गया और वही लाइब्रेरी से लड़खड़ाते हुए नीचे गिरा और लड़खड़ाते हुए जो है वो अगर कहा जाए उसकी जो है वो डेथ हो गई। तो इसीलिए जो है वो अगर कहा जाए ये लिखा, बाकी नहीं तो और कोई जो है वो आ, कहानी जो है वो नहीं। फिर अगला है, भारत में पिछले एक हजार वर्षों में तानसेन जैसा गायक नहीं हुआ, अबुल फजल ने लिखा। और हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि तानसेन एक ऐसा व्यक्ति था या ऐसा गायक था कि आज भी तानसेन समारोह हो रहा है तो निश्चित रूप से तानसेन का अपना जो है अगर कहा जाए एक बड़ा वर्चस्व रहा होगा, मतलब उसका एक इंपॉर्टेंट रोल रहा होगा। कहते हैं ग्वालियर में ही उसका जन्म हुआ, ठीक है, लेकिन उसके जन्म को लेकर बड़ा कंट्रोवर्सी है, एग्जैक्ट तो हम सही बता ही नहीं पाते। बट तानसेन के इतने महान होने के, जो वो एक हजार साल की बात कर रहा है, तो उसके पीछे के दो कारण है। एक तो तानसेन के जो पहले गुरु थे, ठीक है, उनका नाम था स्वामी हरिदास, ठीक है, उनको बाबा हरिदास भी बोलते पर स्वामी हरिदास याद रखें। उनसे तानसेन ने म्यूजिक सीखा, ठीक है, यानी ये जो मथुरा वृंदावन वाला जो बेल्ट है, स्पेशली वृंदावन के आसपास का जो बेल्ट है, वहां पर अब स्वामी हरिदास का एक बड़ा रोल था उस समय, उनसे सीखा। और फिर उसके बाद तानसेन जो है वो फॉलो करने लगा मोहम्मद गौस को, यानी दो दो गुरु उसके। और उससे फिर उन्होंने जो है वो म्यूजिक सीखा, तो मियाँ का मल्हार, मियाँ की तोड़ी और दुनिया भर के अगर कहा जाए तो फिर जो है वो तानसेन एक बड़ा नाम हो गया, तानसेन को जो है वो पहचान मिल गई, है ना। तो तानसेन की पहचान आप इसी बात से लगा लीजिए, तानसेन की महानता, उसका एक जो नेचर था वो कितना होगा कि आपने मुगले आजम पिक्चर के बारे में जो है वो आ, आ, सुना होगा। तो मुगले आजम जो मुगले आजम पिक्चर है, एक्चुअल उसमें अकबर और जो है वो सलीम की कहानी के ऊपर पूरी पिक्चर है। तो उसमें अगर कहा जाए कि एक आ, मतलब क्या बोलते हैं कि तानसेन का एक गाना गवाना था, तो एक्चुअल ये महसूस हुआ कि कोई ऐसा आदमी लाओ ये जो कहावत को सिद्ध सिद्ध कर सके कि यार एक हजार साल में तानसेन जैसा कोई गायक नहीं हुआ यहाँ पर। तो उस फिल्म के जो अगर कहा जाए डायरेक्टर थे के आसिफ, बड़े महान डायरेक्टर रहे। के आसिफ ने कहा कि भाई आप ढूंढो कोई ऐसा व्यक्ति जो ये काम कर सके, और फाइनली बड़े गुलाम अली खां को ढूंढा गया जो तानसेन जैसा गा सकते थे। पर कहते हैं कि बड़े गुलाम अली खान ने मना कर दिया। तो उनके ऊपर जब जिद की गई तो बड़े बड़े गुलाम अली खान ने कहा ठीक है मैं एक गाने के पच्चीस हजार लूंगा। तो के आसिफ ने तुरंत कहा कि लो पच्चीस हजार, गाओ गाने। तो कहते हैं कि उन्होंने दो गाने की जगह एक गाने के पैसे लिए थे और गाया था वो गाना यहाँ पर अगर कहा जाए। तो इस तरह से हमें प्रेम जोगन भई, कभी आप इंटरनेट पे टाइप करिएगा प्रेम जोगन भई, तो वो गाना आज भी है। तो अब जो अबुल फजल ने तानसेन के लिए कहा तो कोई गलत नहीं कहा।
और उसमें हरिदास का बहुत बड़ा रोल है, मोहम्मद गौस का बहुत बड़ा रोल है तानसेन में यहाँ पर। ठीक है। शिवाजी के समय कृषकों को उचित सहायता मिलती थी और अकाल के समय बीज तथा पशु खरीदने के लिए अनुदान भी दिए जाते थे। इतिहास के पृष्ठों में शिवाजी एक उच्च स्थान के अधिकारी थे। ग्रांड डफ, ये केवल नाम के लिए याद रखना, उसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। शिवाजी पर विजय पाना कोई सुगम काम नहीं था। यह अभियान मेरे और आपके लिए विनाशकारी सिद्ध हो गए। आपके लिए का मतलब है यहाँ पर औरंगजेब के लिए। ये औरंगजेब के लिए जो है अगर कहा जाए वर्ड इस्तेमाल किया था जयसिंह ने, क्योंकि औरंगजेब को लगा था कि अगर शिवाजी को पराजित करना है तो केवल एक ही व्यक्ति है जो शिवाजी के खिलाफ हम खड़ा कर सकते हैं। वो हिंदू को हिंदू के खिलाफ खड़ा करने की जो स्ट्रेटजी औरंगजेब ने बनाई थी पूरी, उसमें वो थे राजा जयसिंह। और फाइनली ये बात हुई भी कि जयसिंह के साथ जब शिवाजी के कॉन्फ्लिक्ट हुए तो फाइनली राजा जयसिंह के खिलाफ शिवाजी को एक मजबूरी में एक ट्रिटी साइन करना पड़ी, जिसका नाम था treaty of Purandar. Battle of Purandar के बाद उन्होंने 1665 में ये ट्रिटी जो है वो साइन की थी। और वो ट्रिटी में तो बहुत कुछ था, वो अभी मैं नहीं बता सकता, लेकिन उसके बाद शिवाजी आगरा दरबार में जाने के लिए तैयार हो गए थे। तो राजा जयसिंह फर्स्ट शिवाजी के समकालीन थे। और ये भी मैं आपको एक अनोखी बात बता दूँ कि शिवाजी के साथ जब उन्होंने ट्रिटी साइन करी राजा जयसिंह ने, तो उन्होंने कहा था कि आप मुगल दरबार में पहुंचो आगरा और आपको बड़ा सम्मान मिलेगा, मैं भी आऊंगा, मतलब ऐसा नहीं कि मैं भी वहां पर आऊंगा, मैं कुछ रुक के आऊंगा। और कहते हैं कि मिर्जा राजा जयसिंह कभी मुगल दरबार पहुंच ही नहीं पाए, वो बुरहानपुर में ही बीमार पड़ गए और बुरहानपुर में ही जो है वो अगर कहा जाए उनकी डेथ हो गई। तो राजा जयसिंह की छतरी अगर कोई पूछ ले कहाँ है तो वो बुरहानपुर में, ठीक है। उसी अभियान के बाद 1665 में शिवाजी के साथ उनका कॉन्फ्लिक्ट हुआ, treaty of Purandar sign sign हुई और 1667 में राजा जयसिंह की बुरहानपुर में डेथ हो गई। ये एक जो है वो आपको याद रखना है, मतलब कभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू इसके आ जाए तो यहाँ पर। अगला है, मैं एक बार भी घोड़े से उतरे बिना शिवाजी को बंदी बना लूंगा और उसे दरबार में उपस्थित करूंगा। अफजल खां, एक ऐसा व्यक्ति जिसके बड़ बोल ही थे ये कहा जाए, लेकिन वो कुछ कर तो नहीं पाया। तो आपको मालूम होगा कि एक एमपीपीएससी में मेंस में पहले ये प्रश्न आ भी चुका है, इसका नाम था अफजल खां एपिसोड। एक्चुअल अफजल खां जो है वो आदिल शाही सल्तनत के अंदर जो है वो आ, मतलब उनके लिए एक वफादार सैनिक की तरह ही कह लो, या अगर कहा जाए कि सेनापति कह लो, जो आपको अच्छा लगे, गवर्नर की भूमिका में था वो। और <clears throat> शिवाजी के खिलाफ जो है वो इसको भेजा गया अफजल खां को। ओवर कॉन्फिडेंट था, उसको लगा कि मैं तो शिवाजी को हरा ही दूंगा, क्योंकि अफजल खां कहाँ साढ़े छः छः फीट का ऊंचा आदमी, उस शिवाजी से हाइट उसकी बहुत ज्यादा थी। तो कहते हैं 10 नवंबर 1659 को अफजल खां और शिवाजी के बीच में प्रतापगढ़ में एक लड़ाई हुई, उसको बोलते हैं बैटल ऑफ प्रतापगढ़। सतारा में पड़ता है प्रतापगढ़ का किला, कभी आप जाओगे तो प्रतापगढ़ बहुत ही मतलब प्रसिद्ध किला है शिवाजी के किलों में से एक, सतारा डिस्ट्रिक्ट में।
इस लड़ाई की एक अनोखी खासियत थी कि शिवाजी को मालूम था कि मैं अफजल खां को हरा तो नहीं पाऊंगा क्योंकि ये काफी ऊंचा पूरा है और ये मुझे मार सकता है। तो शिवाजी ने हाथ में एक बागा नखा पहना था, मतलब उसका जो लोहे का जो बना हुआ था, आपने देखा भी होगा अभी महाराष्ट्र सरकार ने उसको कहा है कि लेके आएंगे उसको। उसका बाघ, बाघ तो देखा ना, टाइगर, तो टाइगर के जैसे खुर होते हैं ना, नखून होते हैं, वैसा आगे का ऐसा जैसे ये मैंने बनाया ऐसा ऐसा उन्होंने शिवाजी ने मारा उसको और अफजल खां का जो है वो खेल खत्म हो गया। और अफजल खां की उसी जो, जो है वो अगर कहा जाए बैटल ऑफ प्रतापगढ़ के दौरान अफजल खां की मृत्यु हो गई। ये घटना जो है वो अगर कहा जाए अफजल खां एपिसोड के नाम से जानी जाती है, 1659 की। इसके बाद दक्षिण में शिवाजी एक बहुत बड़ी पावर बनकर उभरे और मुगलों के लिए बड़ा चैलेंज बन गए। मतलब मुगलों को एक तनाव हो गया कि यार अब शिवाजी को कैसे जो है वो मैनेज करना है, क्या करें उसको अगर कहा जाए आ, मतलब जो है वो अगर कहा जाए शिवाजी को मैनेज करने के लिए। तो ये इस तरह से आपको याद रखना है। मैंने पहले ही बोला कि मैं आपको जो है ये बता रहा हूं तो इसमें मैं कोशिश कर रहा हूं कि उससे जुड़ी कुछ स्टोरीज भी आपको बता दूं कि पचास आपके कोट्स तो तैयार हो, किस्मत अच्छी रहे तो आपके दो चार जो है वो क्वेश्चन ही इससे आ जाए तो अच्छी बात है। यहाँ अगला है, हॉलवेल तथा उसके सहयोगियों ने इस झूठी घटना का अनुमोदन किया और इस मनगढ़ंत कथा को रचने का षड्यंत्र किया। J H Little black hole की घटना के संबंध में ऑलमोस्ट हम सब जो है अगर कहा जाए ये जानते हैं कि कलकत्ता का जो ब्लैक होल की जो है अगर कहा जाए घटना थी, उस घटना में जो जीवित बचे लोग थे उनमें से एक जो था वो हॉलवेल था। ये एक अधिकारी था हॉलवेल, और उसने जो कहा वो आज जो है अगर कहा जाए आ, मतलब हम मानते हैं, हमको लगता है कि यार हॉलवेल ने जो कहा वो बिल्कुल सही। अब ये तो कोई नहीं जानता कि एक्चुअल हॉलवेल ने जो कहा उसमें कितनी तथ्यता है, ये कोई नहीं जानता। तो हॉलवेल ने जैसे बताया कि भाई वो चौदह फीट बाई अठारह फीट का एक जो है वो अगर कहा जाए कमरा था, उसमें हमको बंद कर दिया बीस जून को, ये हॉलवेल ने कहा। इसकी भी कहानी ऐसी है कि बंगाल के जो नवाब थे सिराजुद्दौला, ठीक है, उनके कॉन्फ्लिक्ट थे, मतलब आ, वो फ्रांसीसियों को सहयोग कर रहे थे और ब्रिटिशर्स के साथ उनके संबंध बहुत अच्छे नहीं थे। तो कहते हैं कि 20 जून 1756 को उन्होंने जो है वो अगर कहा जाए कि ये उनका फोर्ट विलियम जहां ये रहा करते थे, वो फोर्ट विलियम को इन्होंने घेरा डाला सिराजुद्दौला ने, और वहां से जो भी लोग उनको मिले, मोस्टली 146 लोग उन्होंने लेकर आए थे पकड़कर, ज्यादातर महिला, बच्चे, बुजुर्ग सब थे। और उनको 20 जून को कलकत्ता में एक चौदह बाई अठारह का जो कमरा था उसके अंदर जो है वो बंद कर दिया। अब आप सोचो 20 जून मतलब जून का महीना क्या तो जबरदस्त तपने वाला महीना रहता है, मतलब <laughs> ये ये तो ऑलमोस्ट सबको जो है वो पता ही है। और कहते हैं कि जब फिर बाद में इसको खोला गया तो उसमें कुछ ही लोग, एक सौ तेईस लोगों की तो मृत्यु हो गई, यानी 146 में से 123 जो है अगर कहा जाए कि उसमें उनकी मृत्यु हो गई थी। उनमें से बचने वाले लोगों में से एक था हॉलवेल।
और फिर इसने इसको जो है वो अगर कहा जाए कि इसलिए कई बार ये प्रश्न आता है कि जो है who was the survivor of black hole जो है वो कैलकाटा, तो आंसर इज हॉलवेल। तो ये जो हॉलवेल था या जॉन हॉलवेल जो आपको अच्छा लगे, इसने इसको बड़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किया। बाद में जे लिटिल ने कहा कि ये चीज जो है वो अगर कहा जाए गलत है, ये जो है वो अगर कहा जाए इसको हम जो है वो स्वीकार नहीं करते। फिर अगले के ऊपर आते हैं, अंग्रेजों ने भारत के भीतरी भागों में मद्रास अथवा बंबई के बजाय बंगाल से प्रवेश किया और इस प्रकार उन्होंने भारत में सर्वोच्चता प्राप्त करने का सही मार्ग ढूंढ निकाला। अल्फ्रेड लॉयल नाम के लिए याद रखना है। याद रखो कि भारत का वाणिज्य विश्व का वाणिज्य है, यानी कॉमर्स, जो उस पर पूरा अधिकार कर लेगा वही यूरोप का अधिनायक होगा, पीटर द ग्रेट, ये भी एक नाम के लिए है। ठीक है, गोरे लोगों की गाड़ी की ओर कोई दोस्ताना नजर से नहीं देखता, ओह उन आंखों की भाषा कौन संदेह कर सकता है। सिर्फ इसी से मैंने जाना कि गोरे लोगों से ना सिर्फ लोगों में खौफ बल्कि क-, ए, सभी इनसे घृणा भी करते हैं। डब्ल्यू एच रसाल, यानी ये सब स्टेटमेंट है, इनमें हमको बहुत ज्यादा कुछ काम का नहीं है यहाँ पर। वे यानी अंग्रेज भारतीयों को हब्सी और सुअर कहकर जो है वो पुकारते थे, जॉन डब्ल्यू के। ये जॉन डब्ल्यू के का जो है वो अगर कहा जाए एक स्टेटमेंट जो है वो है काफी चर्चित। ये जितने भी स्टेटमेंट है ये फाइल आपको मैं दे दूंगा, इसके नीचे मैं टेलीग्राम की लिंक शेयर कर दूंगा, उस पर ये फाइल अटैच कर दूंगा, आप वहां से चाहो तो ये फाइल डाउनलोड कर लेना। ठीक है, मुझे मतलब कोई दिक्कत तो है नहीं उसके अंदर, बट ये है कि आपको जो स्टोरी में जो है वो अगर कहा जाए आ, मतलब आ, सुना रहा हूँ, वो स्टोरी आपके लिए जो है वो आ, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो ये आ, आपको याद होना चाहिए। ठीक है, तो <clears throat> हाँ आ, अगला आता है ग्राम स्वराज का अंत कर अंग्रेजों ने अपनी तबाही को बुला लिया, कर्नल सैलीमैन। तो जो सैलीमैन है वो एक्चुअल इसीलिए जो है वो हमको याद रखना है, क्योंकि सैली देखो बात हम केवल इस समय आ, मतलब उनकी बात कर रहे हैं जिनका कहीं ना कहीं जो है वो संबंध जो है वो हमारे मध्य प्रदेश से था किसी ना किसी तरीके से। तो आपको मालूम होगा कि विलियम हेनरी सैलीमैन के नाम से ही सलीमनाबाद नाम की जगह पड़ती है, आप जी कटनी के पास जाओगे तो वहां पड़ता है। और इसको हमारे यहाँ भारत में जो ठगी व्यवस्था थी, जो ठग थे, इसको इतने ठगों को इसने फांसी दी, इतने ठगों को उसने सूली पे चढ़ाया कि आप सोच नहीं सकते। उसके लिए जो है वो जाना जाता है। ठगों मतलब ठग ऑलमोस्ट इसने ज्यादातर जो अगर कहा जाए ठगों को तो साफ ही कर दिया। और जबलपुर के आसपास का जो बेल्ट था उसमें तो ठगों को अगर साफ करने में किसी एक व्यक्ति का नाम अगर आपको याद रखना हो तो वो आपको सैलीमैन को ही याद रखना पड़ेगा, क्योंकि जो ठगी डिपार्टमेंट शुरू किया गया था सरकार के द्वारा उस समय, उस ठगी डिपार्टमेंट में इसको जो है वो कहा गया कि आप एज ए कमिश्नर का काम करोगे और जो भी ठग वगैरह मिलेंगे उन ठगों को जो है वो आ, मतलब उनको अब मैनेज करो कैसे करोगे। तो उस समय जो है वो अगर कहा जाए जोबलपुर, आज का जबलपुर, उस समय जोबलपुर प्रोनाउंस करते थे, जोबलपुर क्योंकि J U double B L P O R E बोलते थे ना, कानपुर जोबलपुर, ऐसे अंग्रेजों के तो प्रोनाउंसिएशन ही अलग थे।
वहां उसके आसपास का जो क्षेत्र था, कहते हैं इसने पूरी ठगी व्यवस्था को जो है वो कर्नल सलीमैन ने जो है वो खत्म कर दिया, और इसी के नाम से जो है वो सलीमनाबाद नाम का जो है वो शहर। तो आपको कभी भी, आप में से कोई अगर कटनी जिले का होगा तो उसने सलीमना, सलीमनाबाद के बारे में जो है सुना होगा, कटनी में है, और इसी विलियम हेनरी सलीमैन के नाम पर है। तो अभी हमारे पास है कि भारत में एग्जैक्टली ठगी व्यवस्था को खत्म करने में अगर एज ए ऑफिसर की बात की जाए, एज ए ऑफिसर, तो उसमें जो है वो विलियम हेनरी सलीमैन का जो है वो नाम आपको जो है वो याद रखना है, इसी के प्रयासों से रहा। और अगर शासकों की बात करना है तो विलियम बेंटिक, उनका बड़ा जो है वो अगर कहा जाए इसमें शुरुआती अगर कहा जाए कंट्रीब्यूशन, अगर कोई पूछेगा कि भाई जो शुरुआती राजा मतलब आपके गवर्नर जनरल रहे उसमें किसने जो है अगर कहा जाए ठग, ठगी व्यवस्था को देखना हो, ठग कैसे काम करते थे, तो एक फिल्म थी पुरानी संघर्ष। पुरानी संघर्ष मतलब पुरानी का मतलब है कि उसमें दिलीप कुमार थे और मतलब अब दिलीप कुमार वैजयंती माला की फिल्म है, आप देखोगे संघर्ष दिलीप कुमार मूवी, तो उसमें एक सीन आता है, आ, मतलब अगर कहा जाए वाराणसी के ठगों के बारे में कि हम ठग में फंस गए। बहुत अच्छा सीन है, मैं अपने ऑफलाइन क्लास में बच्चों को दिखाता भी कि ठग जो है वो अगर कहा जाए कैसे आ, उस समय लूटा करते थे लोगों को और लोगों की हत्या कर देते थे। लूटना तो जो है वो अपनी जगह है, वो हत्या भी करते थे यहाँ पर। तो विलियम बेंटिक के हाथ में जब पावर आई तो उसने दो तीन बड़े काम किए थे। एक तो ठगी व्यवस्था को मैनेज करने की, दूसरा उसने जो है वो बंगाल से सती व्यवस्था को, यानी सती जो है वो अगर कहा जाए जो प्रैक्टिस थी उसको खत्म करने का भी एक बड़ा रोल उसमें था। तो इस तरह से हमारे लिए ये काम का है सलीमैन, ये है यहाँ पर। मैं स्वभाव से समाजवादी हूँ और मेरी राजा महाराजा में कोई निष्ठा नहीं। लाहौर कांग्रेस अधिवेशन आपको याद ही होगा, ये वो अधिवेशन था जिसके बाद हमने पहला स्वतंत्रता दिवस टेक्निकली मनाया। रावी नदी के किनारे हमने जो है अगर कहा जाए तिरंगा फहराया, और जवाहरलाल नेहरू ने उस समय जो भाषण दिया होगा उस भाषण में ये कहानी जो है वो रही। फिर अगला है लाला लाजपत राय। मेरे शरीर पर पड़ी एक एक लाठी ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत की कील सिद्ध होगी। अब ऑलमोस्ट जो है अगर कहा जाए लाला लाजपत राय की ये कहानी सबको मालूम है। एग्जैक्टली आप में से ज्यादातर लोगों को ये मालूम ही होगा कि जब साइमन कमीशन समय से पहले भारत भेज दिया गया तो पूरे देश के अंदर साइमन कमीशन का विरोध होने लगा, पूरे देश के अंदर। और उस विरोध में से पंजाब में भी साइमन कमीशन का विरोध होने लगा। और यंग लड़के जैसे भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, ये सब यंग लड़के जो है वो लाला लाजपत राय को फॉलो भी कर रहे हैं। तो इसी दौरान जब मतलब अगर कहा जाए कि ये जब मतलब क्या बोलते हैं कि साइमन गो बैक के नारे चल रहे थे, यूसुफ मेहर अली का स्टेटमेंट है, ये भी आप याद रखिएगा कि साइमन गो बैक, साइमन वापस जाओ जो नारा है वो किसने दिया, तो वो यूसुफ मेहर अली ने जो है वो साइमन गो बैक का नारा दिया। तो एक प्रोटेस्ट के दौरान जो है लाठी से आपके लाला लाजपत राय घायल हो गए और घायल होने के बाद कुछ दिनों के बाद उनकी, कुछ समय के बाद उनकी मृत्यु हो गई।
तो कहते हैं कि उसी समय उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था कि साहब ये जो मेरे शरीर पे लाठी पड़ी है जो है अगर कहा जाए, एक एक लाठी मतलब अंग्रेज जो है अगर कहा जाए शासन के ताबूत की एक एक कील बनेगी। और ये बाद में सही भी हुआ, इस बात को हम जो है वो मान सकते हैं। उसका कारण ये है कि फिर भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु जैसे जो अगर कहा जाए मतलब क्रांतिकारी थे, उन्होंने बदला लेने के लिए योजना बनाना शुरू भी कर दी। उनको लगा कि अब करना है स्ट्रेटजी। वो स्टोरी हम कभी बाद में जो है वो पूरी उसके ऊपर चर्चा करेंगे कि कैसे हुई। अगला है, कर्जन ने भारत को स्थायी रूप से ब्रिटिश राज्य में बांधने की आशा की थी। विडंबना यह है कि उसके बंगाल विभाजन और उसके बाद कड़वे विवाद ने कांग्रेस को पुनर्जीवित करने के लिए बहुत कुछ किया। डेनिस जूड की किताब लायन एंड द टाइगर केवल नाम के लिए याद करना है, बाकी और कुछ ऐसा जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। हम सभी ब्रेक और बिना इंजन वाली, हमें सभी, हम सभी को बिना ब्रेक और मतलब अगर आ, सभी को ब्रेक और बिना इंजन वाली कारें प्रदान की गई हैं या गाड़ी प्रदान की गई। जवाहरलाल नेहरू का ये स्टेटमेंट 1935 के अधिनियम के लिए बहुत ही ज़्यादा चर्चित है, क्योंकि एग्जैक्टली दास्ता के एक नए जो है अगर कहा जाए युग की शुरुआत जो है वो भारत में इससे हो गई। यानी इस 1935 के भारत सरकार अधिनियम से भारत एक नए अगर कहा जाए गुलामी की दौर की ओर बढ़ना शुरू हो चुका है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्या कहता है। दास्ता का नया मतलब एक तो ये समझ पड़ गया कि हमें सभी ब्रेक और बिना इंजन वाली कारें प्रदान की गई, ये 1935 के अधिनियम के लिए जवाहरलाल नेहरू ने कहा। दास्ता का एक नया चार्टर, ये भी जवाहरलाल नेहरू ने कहा। 1942 का जो भारत छोड़ो आंदोलन था, एक्चुअल उसमें अंग्रेजों भारत छोड़ो जो नारा है गांधी जी से पॉपुलर हुआ, ठीक है, अगर कहा जाए क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान यहाँ पर, ठीक है। बट जो है अगर कहा जाए ये नारा दिया जो था वो यूसुफ मेहर अली ने। दो नारे यूसुफ मेहर अली के फेमस थे, एक साइमन गो बैक, ठीक है, उससे भी यूसुफ मेहर अली को पहचान नहीं मिली, और दूसरा जो था ये <coughs> भारत छोड़ा क्विट इंडिया मूवमेंट का, ये भी यूसुफ मेहर अली का था। फिर इससे पहले कि आप संकल्प पर चर्चा करें, एक्चुअल ये मैंने अंश लिया गांधी जी का। आपको मालूम होगा कि जब देखिए कहानी ऐसी है, 1942 की कहानी, क्विट इंडिया मूवमेंट के लिए पहला जो देखो 1940 से ही ये कहानियां शुरू हो चुकी थी। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर में 1940 के आसपास अंग्रेजों को लगा कि यार अब इंडियंस के बिना हमारा काम चलना नहीं है, तो उन्होंने यहाँ पर कई तरह से इंडियंस को बरगलाने के लिए प्रयास किए, जिसमें आपको मालूम होगा कि वाइस राय जो लॉर्ड लिनलिथगो थे, उन्होंने एक फेमस ऑफर पेश किया था जिसका नाम था अगस्त ऑफर 1940 में। तब कांग्रेस को ये फील हो चुका था कि यार अब हमारे पास मौका है अपनी बात को मनवाने का, और फाइनली उस दिशा में जो है वो प्रयास जो है शुरू हुए, और वो प्रयास में जो है वो वर्धा में कांग्रेस का 1942 में एक कॉन्फ्रेंस हुआ, ठीक है, यानी फोर्टीन ऑफ आई थिंक, हाँ फोर्टीन ऑफ जुलाई को जो है वो वर्धा कॉन्फ्रेंस हुई थी।
उसमें एक रेजोल्यूशन पास करा, फिर उस दिशा में काम हुआ। फाइनली ग्वालियर टैंक में, या ग्वालियर टैंक मैदान के लो आप जो के लो, आठ अगस्त को गांधी जी ने एक बिल्कुल कालजयी जो है वो भाषण दिया। और उस भाषण में गांधी जी ने ये यहाँ से ये लाइन शुरू करी थी, इससे पहले कि आप संकल्प पर चर्चा करें, मैं आपके सामने बहुत बड़ा है, आप महात्मा गांधी का जो खुद की एक ऑफिशियल वेबसाइट भी है उस पर भी जाकर आप देखोगे तो मिल जाएगा। तो आठ अगस्त को ये हुआ और फाइनली नौ अगस्त को जो है वो बड़े कांग्रेस के जितने भी लीडर थे वो सब जो है अगर कहा जाए गिरफ्तार कर लिए गए। इसीलिए भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी शुरुआत एट्थ ऑफ अगस्त 1942 को हुई थी। हालांकि इसकी रूट जो मैंने कहा कि आठ अगस्त को जो है वो अगर कहा जाए ये मतलब भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ, बट इसकी रूट इसके पहले थी चौदह जुलाई को, फोर्टीन ऑफ जुलाई को वर्धा में, जहां कांग्रेस की वर्किंग कमेटी ने इसके ऊपर डिस्कशन जो है वो शुरू किया था। ठीक है, तो <clears throat> अभी तो मैं अंश अंश ही बता पाऊंगा क्योंकि आपको ये पचास मुझे कराना है जो इंपॉर्टेंट है मुझे लग रहा है। फिर है, जिस प्रकार सारी धाराएं अपने जल को सागर में ले जाकर मिला देती हैं, उसी प्रकार मनुष्य सारे धर्म को ईश्वर की ओर ले जाता है, स्वामी विवेकानंद। एक्चुअल आपको याद होगा कि 11 से 27 सितंबर 1893 के बीच शिकागो में, अमेरिका के शिकागो में एक वर्ल्ड रिलीजियस कॉन्फ्रेंस हुई थी, यानी पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन बोलते हैं उसको। उसमें जो है वो अगर कहा जाए स्वामी विवेकानंद को बोलने का मौका मिला और उन्होंने जो शुरुआत करी थी my dear brother and sister, वो आज भी मेरे प्यारे भाइयों बहनों आज भी हम सुन रहे हैं। उस समय जो है वो अगर कहा जाए उन्होंने जो कहा था, आप यूट्यूब पे जाए, राज्यसभा टीवी का एक बकायदा तीस मिनट का क्लिप है हिंदी इंग्लिश में, बहुत अच्छा है, उसमें आप सुनेंगे तो आपको फील होगा कि कितना रिच भाषण उन्होंने जो है वो दिया था उस समय। फिर आता है कि इनका दुख दर्द समूचे इतिहास में अतुलनीय है, कपड़ा बुनकरों की हड्डियों से भारत की धरती सफेद हो गई। ये कहानी जो है अगर कहा जाए, ये कहा विलियम बेंटिक ने। देखो भारत में जब हम जो है अगर कहा जाए गवर्नर जनरल्स की बात करते हैं, तो कुछ गवर्नर जनरल तो भारत के अंदर ऐसे रहे जो वास्तव में हम ये कह सकते हैं कि यार वो महान रहे, उनको हम अंग्रेजों के नजरिए से ना देखें। उनमें से एक विलियम बेंटिक थे, वो बहुत ही ज्यादा जो है वो अगर कहा जाए सज्जन थे, एक रिपन थे, एक बेंटिक थे, अच्छे थे। जैसे बेंटिंक आप देखो, उन्होंने सती प्रथा रेगुलेशन जो है वो पास करा दिया 1829, ठगी व्यवस्था के लिए जो है वो प्रयास करा दिया। यहाँ पर अगर कहा जाए, ठीक है, 1833 का चार्टर एक्ट, कंपनी के राइट्स खत्म हुए उस समय उन्हीं के शासनकाल की जो है वो अगर कहा जाए। कलकत्ता में 1835 में एक मेडिकल कॉलेज उन्होंने बनवाया था, जो आई थिंक भारत के इतिहास में पहला मॉडर्न मेडिकल कॉलेज जो है वो माना जाएगा। ये सब यहाँ पर। और भारत में सामाजिक सुधार की कहानी को भी खड़ा करने में उनका रोल अपन छोड़ तो नहीं सकते ना कि राजा राम मोहन रॉय ने अगर ब्रह्म समाज की स्थापना करी 1828 में, तो उस समय विलियम बेंटिक के ही हाथ में तो सत्ता थी, विलियम बेंटिक ही थे। तो यहाँ ये बात जो है वो समझ पड़ती है यहाँ पर। तो इसीलिए वो स्टेटमेंट कितना बढ़िया लिखा है वो भी समझ में आ रहा है ना कि इनका दुख दर्द समूचे इतिहास में अतुलनीय है।
कपड़ा बुनकरों की हड्डियों से भारत की धरती सफेद हो गई। अगला है, यह है आगे की तारीख का चेक है जिसका बैंक जो है वो नष्ट हो गया है। महात्मा गांधी ने ये कहा था, क्रिप्स जो है अगर कहा जाए मिशन के बारे में। तो मैंने आपको जैसे बताया कि एक्चुअल जब सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था तो अंग्रेज किसी ना किसी तरीके से चाहते थे कि भारतीय उनके साथ युद्ध में आए, क्योंकि भारत के बिना तो वो काम कर नहीं सकते। तो फिर एक जो है वो अगर कहा जाए स्टेफोर्ड क्रिप्स की चेयरमैनशिप में एक मिशन मार्च 1942 में 1942 में भारत भेजा गया, क्रिप्स मिशन। इसकी असफलता नहीं जो है वो भारत छोड़ो आंदोलन को खड़ा करा है ना, मतलब कैबिनेट, ये याद रखिएगा। इस क्रिप्स मिशन <clears throat> के बारे में ये था कि भाई अभी हमारी सहायता कर दो वॉर में, वॉर खत्म हो जाएगा तो हम आपको डोमिनियन स्टेट दे देंगे, स्टेटस दे देंगे, मतलब आपको जो है अगर कहा जाए पूर्ण स्वराज का दर्जा देंगे। लेकिन कब डोमिनियन स्टेटस कब मिलेगी, यानी जब आपका क्या हो जाएगा, वॉर खत्म हो जाएगा। तो गांधी जी ने कहा यार ये तो वैसे ही है कि आज मेरे पास कोई पढ़ने के लिए आया और कहेगा सर मैं आपको जो है चेक दे रहा हूँ ये, और ये जो चेक है वो जब एग्जाम में सिलेक्शन हो जाएगा तब की डेट का दे रहा हूँ, दो साल की बात का। <laughs> तो बस वही कहानी जो है वो गड़बड़ है कि भविष्य का तो किसी ने कुछ देखा नहीं कि क्या होगा, गॉड नोस, कोई कुछ नहीं कह सकता। तो आगे की तारीख का चेक जिसका बैंक नष्ट होने वाला है, नष्ट मतलब कि ऑलमोस्ट अंग्रेजों का तो साम्राज्य अब जाने वाला था, है ना, वो डूबता हुआ सूरज बनने वाले थे, ठीक है। तो महात्मा गांधी ने कहा, तो हमारे लिए भी है कि हाँ भाई मार्च 1942 में क्रिप्स मिशन यहाँ आया और कैसे जो है वो उसने अपनी बात रखी। बहरहाल भारत के निवासियों की प्रचलित देसी भाषाओं में साहित्य एवं वैज्ञानिक कोश का अभाव है, पहला। इसी स्टेटमेंट का एक और अंश है, मतलब दो अलग-अलग स्टेटमेंट। एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय की एक अलमारी भारत और अरब के संपूर्ण साहित्य के बराबर मूल्यवान है, लॉर्ड मेकाले। ये वही लॉर्ड मेकाले जिसके कारण आज हम अंग्रेजी शिक्षा की दास्तां से जुड़े हुए हैं कहीं ना कहीं। अभी मैं पूरा तो नहीं पढ़ा सकता, लेकिन आपने देखा होगा कि भारत में जो एजुकेशन रिफॉर्म्स है उसमें सबसे पहला जो कोड आया जाता है वो मेकाले ही जो है अगर कहा जाए रिफॉर्म था। तो उसने कहा कि हमारे यहाँ का तो लिटरेचर उसने मान ही लिया कि कुछ नहीं था, आप क्या कर सकते हो, तो आप समझ ही लो कि वो कितना उसको तुच्छ मान रहे थे। ग्राम व्यवस्था छोटे छोटे गणतंत्र हैं, अपनी जरूरत की सारी चीजें इन्हें प्राप्त होती हैं, ये विदेशों के संबंधों से मुक्त है। चार्ल्स मेटकाफ, चार्ल्स मेटकाफ ने ये जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन था हमारा, उसके लिए ये स्टेटमेंट जो है वो दिया था यहाँ पर, ठीक है। और ये काफी फेमस है, यानी एक जो है वो मिनी रिपब्लिक के रूप में उसने चार्ल्स मेटकाफ ने जो है वो गाँव को कहा। हमने भारत को <clears throat> भारतवासियों के लाभ के लिए नहीं जीता। मैं जानता हूं कि मिशनरियों की सभाओं में कहा जाता है कि हमने भारत को भारतवासियों का स्तर ऊंचा उठाने के लिए जीता, ये सफेद झूठ है, ठीक है। जवायसन हिस्क का स्टेटमेंट है, केवल नाम के लिए याद रखना और कुछ याद नहीं रखना।
कांग्रेस की स्थापना सेफ्टी वॉल के रूप में की गई, ऑलमोस्ट सबको रटा ही हुआ है कि ए ओ ह्यूम नाम के एक ब्रिटिश जो है वो रिटायर्ड सिविल सर्वेंट के दिमाग की उपज थी कि भारतीयों का विरोध को अगर दूर करना है तो हम एज ए जो है वो कांग्रेस को स्थापित करें एज ए सेफ्टी वॉल। इसीलिए जो है वो अगर कहा जाए लाला लाजपत राय ने जो अगर कहा जाए ये स्टेटमेंट शुरुआती कांग्रेस के लीडरों पर दिया कि 20 वर्ष तक, क्योंकि देखो 1885 में कांग्रेस खड़ी हुई, 1885 से 1905 तक का जो फेस है कांग्रेस का वो अंग्रेजों के फेवर में ही रहा, यानी उसमें कई अंग्रेज जो है वो अगर कहा जाए या जो है वो अगर कहा जाए कि कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी बन गए। तो उसमें ये लिखते हैं लाला लाजपत राय कि 20 वर्ष तक रियासतों तथा दुखों को दूर करने के असफल संघर्ष के बाद इन्हें रोटी के बदले पत्थर ही प्राप्त हुए। ये लिबरल लीडर के जो है अगर कहा जाए लिए लाला लाजपत राय ने कहा था, क्योंकि आपको मालूम होगा कि 1905 के बाद बाल लाल पाल, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और विपिन चंद्र पाल जो है वो एक्सट्रीमिस्ट जो है वो लीडर के रूप में उभरे, गरम दल के रूप में उभरे, और वो चाहते थे कि कांग्रेस से अब जो है वो अगर कहा जाए कि अंग्रेजों का प्रभाव जो है वो खत्म हो जाए। इसलिए 1906 की जो कांग्रेस सेशन हुई थी, दादाजी दादा भाई नौरोजी उसमें जो चेयरमैन थे कलकत्ता में, उसमें ये मुद्दा उठा भी, लेकिन दादा भाई नौरोजी एक ऐसा बड़ा नाम थे, वो भारत में एक वयोवृद्ध व्यक्ति थे और उनका बड़ा एक स्टेटस था, तो ये कांग्रेस स्प्लिट नहीं हो पाई। लेकिन 1907 में जब सूरत में कांग्रेस का सेशन हुआ, रास बिहारी घोष को जो है वो चेयरमैनशिप मिली कांग्रेस की, कांग्रेस स्प्लिट हो गई और लाल बाल पाल का जो है वो जो है वर्चस्व आ गया। तो शुरुआती हमको ये दिख रहा है कि एओ ह्यूम ने जो कांग्रेस बनाई वो एग्जैक्टली सेफ्टी वॉल के लिए ही बनाई। यही रीजन है कि आप सोचो कि आप अगर शुरुआती कांग्रेस में आप देखो कि जैसे विलियम बेडनबर्न है, ठीक है, जॉर्ज यूले, ये सब कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे। आप कांग्रेस का चौथा प्रेसिडेंट अगर कोई पूछे तो जॉर्ज यूले थे, वो कांग्रेस में पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट थे <laughs> यहाँ अगर कहा जाए तो। ये याद रखें ना, व्योमेश चंद्र बनर्जी पहले कांग्रेस के प्रेसिडेंट, बदरुद्दीन तैयब जी पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट, पहले जो है अगर कहा जाए ब्रिटिश प्रेसिडेंट जो थे वो जॉर्ज यूले थे, फर्स्ट जो अगर कहा जाए ब्रिटिश प्रेसिडेंट अंग्रेज। तो ये तो साफ है कि कांग्रेस सेफ्टी वॉल के रूप में जो है वो बनाई गई थी उस समय। फिर बात की बातें जो है वो अपनी जगह रही जो भी। जब दुनिया का अंत होता है तो कोई धमाका नहीं होता, केवल एक करुण सिसक भर निकलती है। टी एस इलियट के शब्द हैं गांधी इरविन पैक्ट के संबंध में। आपको मालूम होगा कि गांधी, और अभी मैं आपको ये बता भी दूंगा गांधी इरविन पैक्ट की कहानी इसी में, बट इसको अभी एक शब्द को नीचे वाले से लिंक कर देता हूं। इस समय नमक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है पैंतालीसवां, इस समय नमक आंदोलन की संभावनाएं मुझे रात को जगाए रखती हैं। लॉर्ड इरविन का स्टेटमेंट है। एक्चुअल क्या हुआ कि महात्मा गांधी ने लॉर्ड इरविन के सामने ग्यारह डिमांड्स रखी।
थर्टी फर्स्ट जनवरी नाइनटीन थर्टी की, है ना, इकतीस जनवरी 1930 को गांधी जी ने कहा साहब ये मेरी ग्यारह डिमांड है, आप मान लो तो वेल गुड, ना मानो तो फिर मैं एक एक डिमांड को मनवाने के लिए खुद काम करूंगा, जैसे नमक के ऊपर हम टैक्स नहीं देंगे, ठीक है, यहां पर मतलब अब मैं ग्यारह तो नहीं सुना सकता, अभी टाइम बहुत हो जाएगा। तो <laughs> उनने कहा कि भैया या मान लो इरविन, और नहीं मानो तो फिर हम एक एक करके जो है वो पूरी करेंगे। तो इरविन ने कहा, अब इरविन ने गांधी जी को सीरियस नहीं लिया और गांधी जी ने जो है अगर कहा जाए उन ग्यारह डिमांड्स में से पहली डिमांड, ठीक है, साबरमती आश्रम से जो है वो अगर कहा जाए दांडी जाके नवसारी में नमक तोड़ के करीब 12 मार्च 1930 से 5 अप्रैल 1930 के बीच, बहुत ध्यान समझना, एक अच्छी सी स्टोरी दे रहा हूं आपको। 12 मार्च को गांधी जी ने दांडी मार्च शुरू किया और नवसारी में अभी सॉल्ट म्यूजियम भी है, आप जाओगे गुजरात में नवसारी में, वहीं 5 अप्रैल को पहुंचे। कहते हैं कि गांधी जी इसके बाद कभी साबरमती आश्रम वापस नहीं गए। तो जब ये कानून, नमक कानून तोड़ा, उसके पहले का स्टेटमेंट है फरवरी का कि जो है वो अगर कहा जाए उसको टेंशन होने लगी कि ये गांधी जी बोल रहे हैं कि नमक कानून तोड़ेंगे, तो उसको सपने आते थे गांधी जी के, समझ लो। तो ये रहा। अब इसके पीछे की कहानी जो है वो ये गांधी इरविन पैक्ट भी समझा देता हूँ। गांधी की ग्यारह मांगे हो गई इकतीस जनवरी 1930, उनमें से पहली मांग मनवाने के लिए गांधी जी ने 12 मार्च से 5 अप्रैल के बीच 1930 में जो है वो आपका दांडी मार्च किया। गांधी जी को अरेस्ट कर लिया साहब, अरेस्ट कर लिया और उनको जेल में डाल दिया, है ना। अब गांधी जी जेल में, अब भारतीयों की समस्याओं के लिए ब्रिटेन में चल रहे थे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस उस समय, यानी गोलमेज सम्मेलन। पहला राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस शुरू हुआ। तो पहले राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के अंदर देखा भाई कांग्रेस से कौन, उन्होंने कहा कोई भी नहीं। के गांधी के लिए नहीं आया साहब, क्यों नहीं आया? के लिए साहब वो ऐसी ऐसी घटना हो गई, मतलब स्टोरी के लिए बता रहा हूँ क्या हो गई। के लिए साहब वो ऐसे नमक कानून तोड़ रहे थे, इरविन ने कहा अरेस्ट करो, डाल दिया जेल में, जेल में। अच्छा लगाओ इरविन को फोन, कहा इरविन ये क्या नाटक है, हम यहाँ पर जो है अगर कहा जाए कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में चाह रहे हैं कि कांग्रेस रिप्रेजेंट करे, गांधी आए, और तुमने जहां अरेस्ट कर रखा है, एक काम करो उनको छोड़ो, उनसे बातचीत करो और उनकी कुछ मांगे मान लो और उनको छोड़ो, और उनको ये एग्री करो कि वो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हम सेकंड नेक्स्ट ईयर करेंगे 1931 में, उसमें आए। तो गांधी और इरविन के बीच गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ 5 मार्च 1931 को, फिफ्थ ऑफ मार्च 1931 को, जिसमें गांधी जो है वो अगर कहा जाए ना इरविन की कुछ बातें जो है वो मान ली। कहते हैं कि इस समय गांधी जी का विरोध भी बहुत हुआ, क्योंकि उस समय भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु जो थे वो जेल में थे और उनको डेथ सेंटेंस यानी मृत्युदंड जो है वो अगर कहा जाए दिया जा चुका था। तो ये कहा जा रहा था कि गांधी जी चाहते तो जो है अगर कहा जाए भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु की फांसी के लिए भी बोल सकते थे कि भैया आप जो है इनकी फांसियां जो है रुकवा दो। क्यों बोल सकते थे, उसका कारण ये था। अब देखो 5 मार्च 1931 को ये गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ।
और भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी हुई 23 मार्च 1931 को, यानी बहुत बड़ा गैप तो नहीं है, 5 मार्च और 31 मार्च, सॉरी 23 मार्च के बीच में। तो वो थोड़ा सा विवाद में रहा। फाइनली गांधी जी 1931 की सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गए, उनको मजा नहीं आया, मतलब समझ नहीं पड़ी कहानी, वो बीच से ही कॉन्फ्रेंस से वापस आ गए। तब भी गांधी जी का एक स्टेटमेंट बहुत चर्चित था कि मैं खाली हाथ गया हूँ, खाली हाथ आया हूँ। और तब वो विंस्टन चर्चिल वाला स्टेटमेंट बहुत चर्चित था, अधनंग फकीर, नेकेड जो है फकीर जो है अगर कहा जाए, वो भी बड़े फेमस उस समय जो है वो अगर कहा जाए थे। उसमें एक और बड़े व्यक्ति का नाम था अर्धनंग फकीर में विंस्टन चर्चिल के साथ फ्रैंक मॉरिस का, वो भी एक बड़ा नो रोल था उसमें ओवरऑल। तो इस तरह से मैंने आपको बता दिया कि इस समय नमक आंदोलन की संभावनाएं मुझे रात को जगाए रखती हैं, ये इरविन का स्टेटमेंट है। अगर कांग्रेस बंटवारा मंजूर करेगी तो मेरी लाश के ऊपर करना होगा, जब तक मैं जिंदा हूं भारत के बंटवारे के लिए कभी राजी नहीं होऊंगा। गा-, महात्मा गांधी का स्टेटमेंट है, बहुत कॉमन है, पता ही होगा। भारत का धन ही भारत से बाहर जाता है और वही धन ऋण के रूप में भारत को दिया जाता है, दादाजी भाई नौरोजी। देखो भारत के आर्थिक इतिहास को और भारत की जीडीपी को अगर किसी ने सही तरीके से मॉडर्न जीडीपी को समझाया तो दो लोग, दादा भाई नौरोजी और रोमेश दत्त। दादा भाई नौरोजी ने poverty and un British rule in India लिखी। अंग्रेजों को उन्होंने एविल्स ऑफ ऑल एविल्स कहा, यानी अनिष्टों के अनिष्ट। वो ये कहते थे कि ये ऐसे बादल हैं जो पानी यहाँ से ले रहे हैं लेकिन बारिश जाकर जो है वो अगर कहा जाए अपने देश में कर रहे हैं। तो ये जो है वो अगर कहा जाए कहानी जो है वो रही दादा भाई नौरोजी की। और वो स्टेटमेंट ये भी चर्चा में रहा, एविल्स ऑफ ऑल एविल्स, अनिष्टों के अनिष्ट भी याद रखिएगा। वो जो बादल वाली है कि यहाँ से बादल पानी ले रहे हैं हमारे देश से, बारिश वहां कर रहे हैं, वो भी। और उसी से जुड़ी हुई जॉन स्लीवन का जो स्टेटमेंट है कि हमारी प्रणाली उस स्पंज की तरह कार्य करती है जो गंगा के किनारे से पानी सोख कर टेम्स के किनारे वर्षा करती है। ये जॉन स्लीवन का स्टेटमेंट है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। <clears throat> फिर मैं देश की जो है वो अगर कहा जाए बालू से ही कांग्रेस से बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा। गांधी जी ने जो 8 अगस्त को ऐतिहासिक भाषण दिया था ना ग्वालियर टैंक में, यानी भारत छोड़ो आंदोलन की जो शुरुआत हुई थी 8 अगस्त को, उस समय गांधी जी का ये स्टेटमेंट उस समय का है। और इसके जस्ट नीचे जब भारत छोड़ो आंदोलन की कहानी जब आ, मतलब उसके ऊपर कहानी जब शुरू हुई तो उसमें 1 अगस्त को 1942 को तिलक दिवस जो है वो मनाया गया था। उस तिलक दिवस में मतलब कि भाई हमारी क्या रणनीति होगी, कैसे हम करेंगे, क्या करेंगे, क्या जो है वो अगर कहा जाए आ, आ, काम होगा उसमें, उस समय कहते हैं कि हम आग से खेलने जा रहे हैं, हम दुधारी तलवार का इस्तेमाल कर रहे हैं जिसकी चोट उल्टी हमारे ऊपर लग सकती है। ये भी भारत छोड़ो आंदोलन के रिस्पेक्ट में ही था, लेकिन जवाहरलाल नेहरू का स्टेटमेंट था।
तो इस तरह से ये पचास स्टेटमेंट, इसका एक फेस और मैं होगा तो करा दूँगा आपका पचास स्टेटमेंट का और, क्योंकि मैंने सोचा कि मैं एक में सौ करा दूँ तो बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा, आप भी बोर हो जाओगे, तो मैंने एक छोटा जो है वो पचास स्टेटमेंट का जो है वो रखा यहाँ पर। अब ये तो मैंने एक कहानी सुना दी, सभी को धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, उम्मीद है कि आपको अच्छा ही मिलेगा। दूसरा देखिए, मैं जब बोलता हूँ तो धारा प्रवाही बोलता हूँ, आपने देखा तो कई बार ऐसा होता है कि बोलते समय कहीं कोई एक आध नाम इधर उधर हो जाता है, जैसे पुष्यमित्र शुंग की जगह अग्निमित्र बोल दिया गलती से, तो कभी ऐसा हो जाता है तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिख देता हूँ कि यार ये गलती से मेरे मुँह से यहाँ निकल गया। जैसे अभी मैंने बताया था कि इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद रुकनुद्दीन फिरोज के हाथ में पावर आई, और रुकनुद्दीन के बाद जो है वो रजिया के हाथ में पावर आई, और रजिया के बाद बहराम शाह के हाथ में पावर आई। बट गलती से वहाँ मेरे मुँह से निकल गया था बहराम शाह, बट वो तो मुझे एकदम क्लिक हो गया दिमाग में, तो तुरंत ही मैंने बोला कि नहीं वो गलती से निकल गया। ऐसा कई बार हो जाता है, तो उसको थोड़ा सा देखिए, यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन देख लिया कीजिए। बाकी तो उम्मीद है कि आपको काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा एग्जाम में। सभी को धन्यवाद, और इसी तरह बने रहिए, जुड़े रहिए, और उम्मीद करते हैं कि आपको आ, कोई भी लेक्चर कहीं ऐसा नहीं लगेगा कि यार हमने जो समय दिया या इसको सुना तो हमको इसका जो है कोई लाभ नहीं मिला। लाभ निश्चित रूप से मिलेगा, निश्चित रहिए। धन्यवाद आप सभी को।